ऑनलाइन क्लासेज में सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। मैं VIKASH BHARIA, सहायक आचार्य राजनीति विज्ञान, राजकीय महिला महाविद्यालय झुंझुनू। विद्यार्थियों, पिछले जो हमारे वीडियो थे उन वीडियो में हमने प्लेटो के बारे में डिस्कस किया था। आज के इस वीडियो में हम दूसरे जो यूनानी विचारक हैं अरस्तु, उनके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अरस्तु का जीवन परिचय, अरस्तु की प्रमुख अध्ययन पद्धतियाँ, अरस्तु के राज्य संबंधी विचार, अरस्तु राजनीति विज्ञान के जनक के रूप में या प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक, इन सब बिंदुओं पर आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम अरस्तु का थोड़ा जीवन परिचय उसके ऊपर प्रकाश डालते हैं। हम सभी जानते हैं कि प्लेटो की तरह जो अरस्तु हैं वो भी एक यूनानी विचारक हैं, लेकिन अरस्तु हैं वो एथेंस के जन्मजात नागरिक नहीं थे। उनका जो जन्म है वो तीन सौ चौरासी ईसा पूर्व में मकदूनिया के तट पर स्टेगिरा नामक स्थान पर हुआ था, जहां उनके पिता शाही चिकित्सक थे। स्टेगिरा की जो परंपरागत संस्कृति है वो यूनान से कुछ भिन्न थी। मकदूनिया में राजतंत्र था, नगर राज्य नहीं थे, लेकिन अरस्तु का जो लालन पालन जो हुआ वो संपन्नता और विपुलता के वातावरण में हुआ। सत्रह वर्ष की अवस्था में वह प्लेटो की कीर्ति से आकर्षित होकर एथेंस आया और वहाँ जो प्लेटो की जो शिक्षण संस्था थी अकादमी, उसमें सम्मिलित हुआ और अपने जीवन के जो अगले बीस वर्ष थे यानी तीन सौ सैंतालीस ईसा पूर्व जब प्लेटो की मृत्यु हुई, इस समय तक वो इस अकादमी में विद्या अध्ययन के रूप में लगे रहे। प्लेटो अपने शिष्य अरस्तु की योग्यता से बहुत प्रभावित थे और उसे अपनी प्रसिद्ध जो पुस्तकालय था अकादमी, उसका मस्तिष्क कहकर संबोधित करते थे। प्लेटो की मृत्यु के बाद अरस्तु अकादमी का प्रधान बनना चाहता था, लेकिन विदेशी होने के कारण उसको यह पद नहीं मिल पाया और उसको कुछ निराशा भी हाथ लगी। एथेंस छोड़ने के बाद में अरस्तु है वो एशिया माइनर चला गया। वहाँ उसने प्लेटो की शिक्षण संस्था अकादमी की एक शाखा स्थापित की। उसको यहाँ निमंत्रित करने वाला आर्तानियस का राजा हर्मिस था। वह भी अरस्तु का बहुत बड़ा सम्मान करता था। उसने अपनी दत्तक पुत्री पिथियास की शादी अरस्तु के साथ की। यहाँ अरस्तु लगभग तीन वर्ष बड़े आनंद के साथ रहा और हर्मिस के दरबार में ही उसे ईरान का पतनोन्मुख निरंकुशतावाद देखने का अवसर मिला, जिसका उल्लेख उसने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक पॉलिटिक्स में किया है।
हर्मिस के दरबार में रहते हुए ही उसको व्यवहारिक राजनीति, अर्थशास्त्र, राजतंत्र का क्रियात्मक अनुभव प्राप्त हुआ। तीन सौ बयालीस ईसा पूर्व में उसे मकदूनिया बुलाया गया और मकदूनिया के शासक फिलिप ने अपने तेरह वर्षीय जो पुत्र थे सिकंदर, उसकी शिक्षा का भार अरस्तु को सौंपा। अरस्तु यहाँ छः वर्ष तक रहे। सिकंदर भी अपने गुरु का बहुत अधिक सम्मान करते थे। तीन सौ पैंतीस ईसा पूर्व में सिकंदर ने राजगद्दी पर बैठते ही अपने गुरु के विध्वस्त नगर को पुनः बनवा दिया। जब सिकंदर विश्व विजय के लिए निकला तो अरस्तु एथेंस लौट आया और वहाँ एक स्वतंत्र विचारक के रूप में जम गया। एथेंस में उसने एक निजी शिक्षण संस्थान की स्थापना की, जिसको लीसियम के नाम से जाना जाता है। बारह वर्ष तक वह इसका प्रधान रहा। इस काल में उसे सिकंदर से बराबर सहायता मिलती रही। अंत में तीन सौ बाईस ईसा पूर्व में सिकंदर की मृत्यु के बाद जब मकदूनिया विरोधी दल को एथेंस में सत्ता प्राप्त हुई तो अविश्वास का आरोप लगाकर अरस्तु को वहाँ से भागना पड़ा। भागते समय उसने कहा था कि मैं एथेंस वासियों को दर्शन के विरुद्ध दूसरी बार अपराध करने का मौका नहीं दूँगा। इस प्रकार तीन सौ बाईस ईसा पूर्व में अरस्तु की मृत्यु हो गई। कुछ विद्वानों का ये मानना है कि मृत्यु स्वाभाविक न होकर आत्महत्या का परिणाम थी। तो ये कुछ प्लेटो का जो प्रारंभिक जीवन, सॉरी अरस्तु का जो प्रारंभिक जीवन था उसके बारे में हमने डिस्कस किया है। अब हम अरस्तु द्वारा रचित जो प्रसिद्ध पुस्तकें हैं उनके बारे में डिस्कस करते हैं। देखिए, अरस्तु की जो प्रसिद्ध पुस्तक है वो है पॉलिटिक्स, और ये जो पॉलिटिक्स पुस्तक है ये आठ भागों में डिवाइडेड है, विभाजित की गई है। इसके अलावा द कॉन्स्टिट्यूशन है, द एनिमाज है, फिजिक्स है, सोल है, मेट्रोलॉजी है, हिस्ट्री ऑफ एनिमल्स है। तो ये प्रसिद्ध पुस्तकें हैं अरस्तु की। अब हम डिस्कस करते हैं अरस्तु की प्रसिद्ध अध्ययन पद्धतियों के बारे में। देखिए, अरस्तु की सबसे जो प्रसिद्ध अध्ययन पद्धति है वो है आगमनात्मक पद्धति, और आगमनात्मक पद्धति में हम विशेष से सामान्य की ओर अग्रसित होते हैं। विशेष से सामान्य की ओर अग्रसित होने का मतलब है कि इस पद्धति में कल्पनाओं को कोई स्थान प्रदान नहीं किया जाता, इसमें वैज्ञानिकता का पुट होता है। इसके अतिरिक्त अरस्तु की जो अध्ययन पद्धतियाँ थी उसमें तुलनात्मक अध्ययन पद्धति, ऐतिहासिक अध्ययन पद्धति, स्वदेशात्मक अध्ययन पद्धति, विश्लेषणात्मक अध्ययन पद्धति आदि शामिल हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि अरस्तु ने एक शिक्षण संस्थान की स्थापना की थी और उसका नाम लिशियम रखा। अरस्तु को पुस्तकें एकत्रित करने का भी बड़ा शौक था, इसलिए प्लेटो जो है वो अरस्तु के घर को पाठक का घर कहकर संबोधित करता था। अब देखिए, ये महत्वपूर्ण विचार है कि अरस्तु है वो प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक के रूप में था या राजनीति विज्ञान का जनक था। कुछ विद्वानों ने ये कहा है कि जैसे मैक्सी का हम देखते हैं तो मैक्सी जो है वो अरस्तु को प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक की संज्ञा देता है। अब अरस्तु को प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक क्यों कहा जाता है, इसके संबंध में जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं उनका हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। पहली जो महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि अरस्तु ने आगमनात्मक अध्ययन पद्धति का अनुसरण किया और इस अध्ययन पद्धति में वैज्ञानिकता का पुट होता है, मूल्यों, नैतिकताओं, कल्पनाओं, आदर्शों को कोई स्थान प्रदान नहीं किया जाता। तो अरस्तु पहला वैज्ञानिक था जिसने अपने अध्ययन में आगमनात्मक अध्ययन पद्धति को अपनाया। दूसरी जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि अरस्तु ने राजनीति विज्ञान को आचार शास्त्र व नैतिकता से पूर्णतया पृथक किया। तो दूसरा जो उसके वैज्ञानिक, प्रथम वैज्ञानिक होने का जो कारण है वो ये है कि अरस्तु ही पहला विचारक था जिसने राजनीति विज्ञान को आचार शास्त्र व नैतिकता से अलग किया, यानी नैतिकता और आचार शास्त्र को राजनीति विज्ञान में कोई स्थान प्रदान नहीं किया। अगला जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो ये है कि अरस्तु है, उसने अरस्तु है वो पहला विद्वान है जिसने यथार्थवाद का समर्थन किया और एक यथार्थवादी विचारक के रूप में अपनी पहचान छोड़ी। यथार्थवाद का मतलब है कि इसमें आदर्शों, मूल्यों और नैतिकताओं को कोई स्थान प्रदान नहीं किया। अगला जो बिंदु है उसमें ये है कि अरस्तु को प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक होने का जो गौरव प्राप्त है वो इसलिए भी है क्योंकि अरस्तु ने राज्य के संबंध में संपूर्ण विकास क्रमबद्ध अध्ययन निरूपण किया। राज्य की उत्पत्ति, राज्य का विकास क्रम, इन संबंध में जो राज्य के संबंध में जो व्यवस्थित या जो क्रमबद्ध जो अध्ययन किया राज्य का, वो सर्वप्रथम अरस्तु ने ही किया।
नागरिकता के संबंध में सर्वप्रथम अरस्तु ने ही विचार व्यक्त किए, जो आगे चलकर विभिन्न जो बड़े बड़े देश, जो राष्ट्र, जो राज्य थे, उनके लिए एक प्रकार से आदर्श बने। तो नागरिकता या आधार बने। नागरिकता का जो विचार है वो सर्वप्रथम अरस्तु के द्वारा दिया गया। अरस्तु ही पहला विचारक था जिसने कानून की सर्वोच्चता का प्रतिपादन किया कि विधि या कानून है उसको सर्वोच्च स्थान प्रदान किया जाना चाहिए। और इस संबंध में अरस्तु ने अपने समय में प्रचलित एक सौ अट्ठावन देशों के संविधानों का वर्गीकरण करके राजनीति विज्ञान में तुलनात्मक राजनीति है उसकी नींव रखी। अरस्तु है उसी ने सर्वप्रथम ये कहा था कि मनुष्य वो एक राजनीतिक प्राणी है, जो वर्तमान समय में आज भी अरस्तु का ये जो विचार है वो ये पूर्णतया प्रासंगिक है। अरस्तु ने ही सर्वप्रथम सरकार के जो तीन अंग हैं वो उनका निर्धारण या निरूपण किया था। व्यवस्थापन यानी व्यवस्थापिका, कार्यकारी यानी कार्यपालिका, न्यायपालिका। तो इन अंगों का जो सर्वप्रथम निरूपण है वो अरस्तु ने किया था। और अरस्तु ने स्पष्ट शब्दों में कहा था कि ये अंग चाहे भले ही आधुनिक अंग विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका के बिल्कुल अनुरूप न हो, लेकिन बहुत कुछ उनसे मिलते जुलते हैं। अरस्तु की यह खोज आगे चलकर शक्ति पृथक्करण सिद्धांत और न्यायिक और नियंत्रण व संतुलन सिद्धांत की रूपरेखा बनी। तो यदि हम उपयुक्त सभी तत्वों पर सामूहिक रूप से यदि विचार करते हैं तो हम पाएँगे कि अरस्तु को राजनीति विज्ञान का जनक कहने में कोई अतिशयोक्ति नहीं है। मैक्सी ने सत्य रूप में ही अरस्तु को प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक कहा है। तो ये थे हमारे वो बिंदु जिनके आधार पर अरस्तु को राजनीति विज्ञान का जनक या प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक होने की संज्ञा दी दी जाती है। संक्षेप में यदि हम यदि इनको फिर दोहराने का प्रयास करें तो सबसे पहली बात तो ये है कि अरस्तु ने जो अध्ययन पद्धति अपनाई वो वैज्ञानिक अध्ययन पद्धति थी, जिसको हम आगमनात्मक अध्ययन पद्धति के नाम से जानते हैं। और ये जो अध्ययन पद्धति है आगमनात्मक अध्ययन पद्धति, इसमें वैज्ञानिकता का पुट होता है। दूसरी जो सबसे महत्वपूर्ण बात थी कि इसने राजनीति विज्ञान को आचार शास्त्र और नीति शास्त्र से पृथक किया।
अपने विचारों में यथार्थवाद का सहारा लिया। राज्य के संबंध में जो व्यवस्थित विचार जो प्रकट किए थे वो अरस्तु द्वारा किए गए थे। नागरिकता के संबंध में जो विचार व्यक्त किए थे जो आगे चलकर संपूर्ण देशों के लिए नागरिकता का आधार बने, ये विचार अरस्तु के द्वारा प्रस्तुत किए गए थे। अरस्तु पहला विचारक था जिसने इस बात को स्पष्ट किया कि कानून की सर्वोच्चता का शासन स्थापित होना चाहिए। अरस्तु ने अपने समय में प्रचलित एक सौ अट्ठावन देशों का संविधानों का अध्ययन करके राजनीति विज्ञान में तुलनात्मक राजनीति की नींव रखी। अरस्तु ने स्पष्ट शब्दों में कहा था कि मनुष्य एक राजनीतिक प्राणी है। वर्तमान समय में जो सरकार के तीन अंग हैं उसका निरूपण सर्वप्रथम अरस्तु के द्वारा ही किया गया था। तो ये कुछ ऐसे बिंदु हैं जिनके आधार पर हम अरस्तु को प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक होने की संज्ञा दे सकते हैं। अगला जो हमारा इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है अरस्तु के राज्य संबंधी विचार। देखिए, अरस्तु ने सबसे पहले सोफिस्टों के इस विचार का खंडन किया कि राज्य की उत्पत्ति सामाजिक समझौते के माध्यम से हुई है। कुछ विचारक ये मानते थे कि राज्य की जो उत्पत्ति हुई है वो सामाजिक समझौते के माध्यम से हुई है, लेकिन अरस्तु ने सर्वप्रथम इस बात का खंडन किया कि राज्य की उत्पत्ति है वो सामाजिक समझौते के माध्यम से नहीं हुई है। अरस्तु ने राज्य की उत्पत्ति के संबंध में जो सिद्धांत दिया वो राज्य के संबंध में विकासवादी सिद्धांत का समर्थन करता है और राज्य को एक प्राकृतिक या स्वाभाविक संस्था कहता है। अरस्तु ने राज्य को क्या बतलाया है? राज्य को प्राकृतिक या स्वाभाविक संस्था कहा है। अरस्तु ने राज्य को परिभाषित करते हुए स्पष्ट शब्दों में लिखा है कि राज्य गांवों और परिवारों का एक समूह या संगठन है जिसका उद्देश्य एक आत्मनिर्भर जीवन को प्राप्त करना है। तो राज्य को परिभाषित करते हुए क्या परिभाषा दी है अरस्तु ने राज्य की? राज्य गांवों और परिवारों का एक समूह या संगठन है और जिसका उद्देश्य पूर्ण और आत्मनिर्भर जीवन को प्राप्त करना है। या दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि राज्य की उत्पत्ति मनुष्यों की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए हुई है और उसका उद्देश्य सदजीवन की प्राप्ति है। यानी राज्य है वो मनुष्य की आवश्यकताओं की पूर्ति करता है और उसका उद्देश्य है वो अच्छे जीवन की प्राप्ति के लिए है। अब अरस्तु के जो राज्य संबंधी विचार हैं उसका जो महत्वपूर्ण या जो पहला बिंदु है वो ये है कि राज्य जो है वो प्राकृतिक या स्वाभाविक है।
राज्य व्यक्तियों, गांवों और परिवारों का ही वृद्ध रूप है। जिस प्रकार व्यक्ति, गांव, परिवार ये सब स्वाभाविक हैं तो ये उसी का वृद्ध रूप है जिन पर राज्य का अस्तित्व निर्भर है, वे वे सभी स्वाभाविक हैं तो राज्य भी स्वाभाविक ही होगा। तो पहली बात तो ये है कि अरस्तु के अनुसार राज्य प्राकृतिक या स्वाभाविक है। प्राकृतिक या स्वाभाविक क्यों है? क्योंकि राज्य का जो है, राज्य जो है वो व्यक्ति, गांव और परिवार का ही वृद्ध रूप है। तो जिनके ऊपर ये टिका हुआ है वो स्वाभाविक हैं, तो उसी प्रकार राज्य है वो भी प्राकृतिक है, वो भी स्वाभाविक है। तो पहली जो बात है वो तो ये थी कि राज्य प्राकृतिक है, राज्य स्वाभाविक है। दूसरा जो बिंदु है अरस्तु के राज्य संबंधी विचारों का, वो ये है कि राज्य व्यक्ति से पूर्व का संगठन है। राज्य व्यक्ति से पूर्व का संगठन है, इसका मतलब ये नहीं है कि राज्य का निर्माण व्यक्ति से पूर्व हुआ। ये एक प्रकार से मनोवैज्ञानिक अवधारणा है। अर्थात अरस्तु इसमें ये बतलाने का प्रयास करता है कि जैसे हम देखते हैं कि कोई भी मान, जैसे अपन शरीर से इसकी तुलना करते हैं तो शरीर में संपूर्णता जो है, या एक प्रकार से इसकी तुलना शरीर जीवधारी से करते हैं, सावयव जीवधारी से, तो इसमें हम देखते हैं कि पूर्णता पहले आती है और उसके अंग बाद में आते हैं। जैसे शरीर की बनावट है वो पहले हुई, उसके बाद में जो अंग हैं, अंगुलियाँ, पैर, आँख, कान, नाक, ये सब बाद में आते हैं। तो ठीक उसी प्रकार अरस्तु के अनुसार इसका अर्थ यह नहीं है कि व्यक्ति से पहले राज्य बना, अर्थात समग्रता पहले आती है और उसके अंश या हिस्से का जन्म बाद में होता है। अतः राज्य समग्र है और व्यक्ति उसका एक अंग है। अरस्तु ये भी कहते हैं कि विकास की दृष्टि से या क्रम की दृष्टि से व्यक्ति पहले है, लेकिन प्रकृति की दृष्टि से राज्य पहले है। तो दूसरा जो सबसे महत्वपूर्ण बिंदु जो था वो ये था कि राज्य व्यक्ति से पूर्व का संगठन है। तीसरी जो सबसे महत्वपूर्ण जो बात है वो ये है कि राज्य समुदायों का समुदाय है। जितने भी समुदाय हैं उनमें राज्य है वो सर्वोच्च है। अरस्तु ने राज्य को जितने, राज्य में जितने भी समुदाय हैं उसमें सर्वोच्च समुदाय राज्य को माना है और राज्य को समुदायों का समुदाय कहा है। अरस्तु ने स्पष्ट शब्दों में कहा है कि राज्य है वो एक आत्मनिर्भर संगठन है। अरस्तु के अनुसार राज्य अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति स्वयं करता है और इसके लिए वह दूसरों पर आश्रित नहीं रहता। तो अगला जो बिंदु था वो ये था कि राज्य है वो समुदायों का समुदाय है। राज्य के अंतर्गत जितने भी समुदाय हैं उनमें राज्य सर्वोच्च है और आत्मनिर्भर है, अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए किसी दूसरे पर आश्रित नहीं है, स्वयं आत्मनिर्भर है और अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति वह स्वयं करता है।
अगला जो है वो मैंने अभी आपको बताया था, अरस्तु ने राज्य की जो तुलना है वो सावयव जीवधारी के समान की है। अरस्तु के अनुसार राज्य की पहचान उसके संविधानों के माध्यम से होती है। अरस्तु के अनुसार राज्य एक आध्यात्मिक और नैतिक संगठन है, जिसका उद्देश्य मनुष्यों में सद्गुणों का विकास करना है। अरस्तु ने राज्य और शासन में स्पष्ट अंतर किया है। तो आज के इस वीडियो में हमने अरस्तु का जीवन परिचय, अरस्तु की अध्ययन पद्धतियाँ, अरस्तु की प्रसिद्ध रचनाएँ, पुस्तकें, अरस्तु प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक या राजनीति विज्ञान का जनक और अरस्तु के राज्य संबंधी विचारों के बारे में डिस्कस किया है। आगे के जो वीडियो हैं वो क्रमशः जारी रहेंगे। धन्यवाद।